नमश्कार आज के लव राशी फल कारिक्रम में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे उन राशियों के बारे में जिनका प्रेम और दामपति जीवन अच्छा बीतेगा। साथ ही उन राशियों के बारे में जानेंगे जिनको ध्यारे का परीचे देना पड़ेगा। सबसे पहले बात करेंगे मेश राशी के। आज आपका दिन मिला जुला रहेगा। आज आप बीमारी एवंचिंता का अनुभव करेंगे शरीर में ठकान और आलसे के साथ मन में अशान्ती रहेगे। फ्रेंस और स्वीटार्ट के साथ अच्छा भैवार रखने का प्रयास करें। आपकी सुझाव फ्रेंस और पार्टनर की मदद कर सकते हैं और इससे आपको खुशी मिलेगी। ये दिन नए रिष्टों की शुरुआत करने के लिए भी अनुकूल है। लव लाइफ में रिष्टे समाने बनाए रखने के लिए क्रोध से दूर रहना होगा। अगली राशी है व्रिषब राशी आज का दिन साबधानी पुरवक गुजारें। आज किसी भी प्रकार से कोई नया काम शुरू ना करें। आज फ्रेंस और लव पार्टनर की साथ मुलकात टालने की कोशिश कर सकते हैं। आपका स्वास्त बिगर सकते हैं। योग मेडिटेशन के लिए कुछ समय निकालें। लव लाइफ में आपको अपने रिष्टे को शाबधानी से संभाल कर चलना होगा। लेकिन आप अपने साथी के साथ मदभीत का अनुभव कर सकते हैं। अब बात करेंगे मितुन राशी के। आज के दिन आप मौज मौस्ती मनुरंजन में व्यस्त रहेंगे। दोस्तों रिष्टेदारों लव पार्टे के साथ सुकत वातवरन में दिन गुजरेगा। मान समान और प्रसीद्धी भी प्राप्त कर सकेंगे। दामपती जीवन में सुक मिलेगा। लव लाइफ में आज के दिन समान इसे अच्छा है। हालाकि आज वाद विवाद से आपको बचना चाहिए। बढ़ते हैं करक राशी के ओर। आज के दिन लव बच्स के लिए खुशी और सफलता का है। लव लाइफ में अनुकूल वातवरन मिलेगा। परिवार में सुक और शान्ती बनी रहेगी। स्वास्त अच्छा बना रहेगा। नई वस्त, राभूशन या ऐसे सरीज की खरीदारी होगी। नई रिष्टों को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो आपको ध्यान से कदम बढ़ाना चाहिए। अगली राशी है सिंग राशी, आज आपका शारिरिक तता मानसिक स्वास्त अच्छा रहेगा। आज अपनी क्रियेटिविटी से कोई कठन काम असानी से पूरा कर पाएंगे। फ्रेंट्स, लव पार्टनर और रिष्टेदारों के साथ मुलकात आनन दायक होगी और समय अच्छे से गुजरेगा। धार्मिक चारिटी का काम आप करेंगे। आगी बढ़ते हैं कन्या राशी की ओर। लव लाइट में समय अनिकूल नहीं है। आज आपको फ्रेंट्स और स्वीटाट के विरोध का सामना करने के लिए तयार रहना पड़ेगा। परिवार के सदस्यों के साथ भी विवाद हो सकता है। शारिरिक स्वास्त कमजोर रहेगा। मन पर शिंता का बोज रहने से मानसिक बेचानी का अनुभव होगा। अगली राशी है तुला। आज आप अधिक भागेशाली बन सकेंगे। किसी मांगलिक इवेन तता किसी यात्रा की योजना बन सकती है। विदेश में बसने वाले फ्रेंस और स्वीटाट का सुकत समचार मिलेगा। आज नई संबंदों को आगे बढ़ा सकेंगे। आर्तिक लाब होने की संभावना है। सामानी रूप से स्वास्त अच्छा रहेगा। अब बात करेंगे व्रश्चिक राशी की। प्रेंस और स्वीटाट से मुलाकात होने से आपका उच्छा बढ़ेगा। अच्छा सा लंच या जनर हो सकता है। आज परिवाल में सुक्षान्ती बनी रहेगी। धार्मिक काम पर धन खर्श होगा। महेंगे परफ्यूम और कपड़े की खरीदारी होगी। अपनी वार्नी के प्रभाफ से लोगों को मोहित कर सकेंगे। आज नए रिष्टों की शुरुआत भी हो सकती है। बढ़ते हैं धनु राशी के ओर। आज लव बर्द्स निर्धारित मुलाकात होने से खुश रहेंगे। लव लाइफ के लिए समय बहुत अच्छा है, शारिरिक और मानसिक स्वास के कारण ताजगी और प्रसंता रहेगे। दोस्तों रिष्टिदारों लव पार्टनर के साथ वी मलकात मन को प्रसंद करेगे। समाजिक रूप से आपकी मान प्रतिष्टा में व्रिद्धी होगे। अगली राशी है मकर, आज फ्रेंट्स, लव पार्टनर और रिष्टदारों के साथ आपका विवाद हो सकता है। शारिरिक ताजगी तता मानसिक प्रसंता में कमी का नभव होगा। हलाकि दुपहर के बाद आपकी मानसिक सिधी में परिवर्तन होगा और लव लाइफ में भी सुधार होगा। अब बात करेंगे कुमबराशी की। आज आप नए रिष्टों की शुरुवात या उसकी योजना बना सकेंगे। अज धार में क्लब या टूरिस्ट प्लीज पर मनुरंजन में दिन बितेगा। समाज में मान सम्मान और प्रसिद्धी में बढ़ेगी। फ्रेंस और लव पार्टनर की प्रगती होगी और विवाहितों की रिष्टों की बात चल सकती है। अंतिम राशी ये मीव, आज आपका दिन अतियंत शुब फल दायक है। आज आपके सभी कामों में सफलता मिलेगी। फ्रेंस और स्वीटार्ट की कारण प्रसंता भरा दिन रहेगा। लव लाइफ में आनंद का वातरवरन बना रहेगा। हेल्थ अच्छी रहेगी, मान सम्मान में व्रिद्धी योगी, प्रमोशन की योग हैं। सांसारिक जीवन आनंदायक रहेगा। आज के लव राशी फल कारिक्रम में बस इतना ही। बाकी की खबरों के लिए डाउंडोड कीजिए एटीवी भारत आप और विजिट कीजिए एटीवी भारत डाट कॉम।